दो, हाँ कहाँ पकड़ना है इसको? हाँ मैं यहीं आ जाओ आप, ठीक है। तो गाइस आज ऐसा है कि वेदर फोरकास्ट था कि स्नोफॉल होगा और स्नोफॉल चालू हो चुका है। तो हम अपनी बाइक को यहाँ पे भैया हैं जहाँ पे हमने होम स्टे लिया है अभी आ, pin valley में। कौन सा गांव है ये? कौन सा?
हाँ गुलिन।
गुलिन। गुलिन में तो अभी ये स्नोफॉल इतना हैवी होने वाला है, पता नहीं सुबह हम जाएंगे कैसे। फ़िलहाल आप यहाँ पे देख सकते हो ये स्नो ताज़ा, इतना हमारे बाइक के ऊपर भी था। तो मे बी कि सुबह रास्ता हमें खुला मिले ना मिले, खैर जो भी है देखते हैं। और फ़िलहाल यहाँ पे बत्ती जलाते हुए कर्ण पाजी, अंदर से पता नहीं कितना आशीर्वाद निकल रहा होगा कर्ण पाजी के एकदम, बट कोई बात ना है।
कूट कूट के।
So guys you can see this live snowfall. ओहो भाई मेरे यार, वाह यार मज़ा आ गया। अभी मैं ना थोड़ी देर रुकूंगा यहाँ पे, फिर जाऊंगा नीचे। और uh, ये है रास्ता वहाँ का। See this snowfall. रात हो गया अभी साढ़े सात के आसपास हो चुका है। और हाँ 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 देखो, देख रहे हो। और आवाज़ जो शोर आ रहा है ना आपको, ये स्नोफॉल का शोर है। अभी ऐसे शोर हो रहा है जैसे कि बारिश हो रही हो। और thank God कि हम लोग टाइमली पहुंच गए pin valley, नहीं तो पता नहीं यार कहाँ भटकते या फिर क्या होता। यहाँ पहुँचने से ऑलमोस्ट दस मिनट पहले ये स्नोफॉल चालू हुआ था। हमने कहा चलो ठीक है यार देखते हैं। आखिर थोड़ा सा हमें घबराहट सी हुई थी कि पता नहीं यार रात को कहाँ जाएंगे, स्नोफॉल चालू हो चुका है। और लिटरली स्नोफॉल जो है ना भाई बारिश के जैसा, जैसे बारिश में वैसे आपको ये देख रहे हो। <laughs> My goodness, अभी जस्ट ये हमारी बाइक है, मुश्किल से कितना टाइम हुआ होगा, दो मिनट हुआ होगा। और देखो आप कितना बर्फ ऊपर से जम चुका है। और वैली में नीचे यहाँ पे आवाज़ भी आ रही है।
बॉस। हालांकि हाँ, यहाँ रास्तों पे नहीं होगा, क्योंकि कहते हैं कि अभी जो स्नोफॉल होगा वो पानी बन जाएगा, बट ये कहीं ना कहीं ना ब्लैक आइस बनता है। देख रहे हो, सफ़ेद सफ़ेद सफ़ेद। तो ठंड काफ़ी हो रखा है। अभी हम चलते हैं नीचे, वहाँ चल के थोड़ा सा खाना वाना खाएंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, सुबह से नहीं खाया था। और रात है, अंधेरे में तो कुछ दिखेगा नहीं, बट हमने सोचा चलो थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ। बाकी खाना खा के एक बार देखेंगे कि क्या आलम है स्नोफॉल का। बाकी ये जो हमारा है जहाँ हम रुके हैं, होम स्टे है। बाकी ये ठंडा हो गया हाथ पूरा, बर्फ़ यहाँ भी आपको दिख जाएगा। एंड हमें इधर नहीं जाना है ना? हाँ, तो ये चलो जी, तो हम जहाँ रुके हैं अभी आपको दिखाते हैं वो जगह। तो ये कर्ण पाजी यहाँ पे हमारा वेट कर रहे हैं कि लौंडा पता नहीं कौन सा गुल खिला रहा है वहाँ के लिए अंधेरे में। तो भाइयों आप लोगों के लिए इतना कुछ सुनना पड़ता है कर्ण पाजी से, देख रहे हो, मतलब कटीली नज़र का शिकार होना पड़ता है भाई। My goodness, वाह जी वाह, देख रहे हो बर्फ के छल्ले पड़े जी, छल्ले जी छल्ले। एंड या हीटर का जुगाड़ कर रहे हैं हमारे लिए। ये मिट्टी तेल से जलता है ना। एंड ये है होम स्टे जहाँ पे हम रुके हैं। वो रहा हमारा किट बैग, ये हमारा सुरक्षा कवच, और ये तीसरी तीसरा आंख, और ये दस्ताना, और वो नहीं दिखाऊंगा। तो अभी हम लोग गए थे बाहर में, बट स्नोफॉल थोड़ा सा थम चुका है, इतना नहीं जितना शाम को था जब मैंने शूट करा था। और अभी आ चुके हैं कमरे के अंदर में, तो काफ़ी रिलैक्स महसूस हो रहा है। मतलब कि जो हालत थी ना कि ऐसा लग रहा था सुई चुभ रहा है इसमें, और कान नाक ये सब। अब रीज़न क्या है कि अंदर में बहुत सारा गर्म है, क्योंकि बाहर में तो माइनस में टेम्परेचर, बट रूम बहुत ही गर्म है। आपको दिखाता हूँ रूम के अंदर जो चमत्कार है, चमत्कार मतलब यंत्र, जो यंत्र लगा हुआ है वो कुछ इस तरीके से है। और ये यंत्र जो है सो बिजली से नहीं और ना ही कोयले से, मिट्टी तेल से चलता है और काफ़ी अच्छा है। मुझे लग रहा है कि यार एक मुझे भी लेके जाना चाहिए अपने गांव के लिए। थोड़ा सा यार लुक वाइज मतलब क्लासिक लुक है, दिखाता हूँ आपको। तो ये है छोटा सा एक यंत्र जिसके नीचे ये फ्यूल टैंक है इसका, ये जिसमें मिट्टी तेल घास लेट जिसको आप बोलते हो वो डलता है। उसके बाद इसमें आग लगाई जाती है और फिर वहाँ इससे मतलब देख रहे हो अंदर में एक फ्लेम सा, जैसे गैस चूल्हा जलता है उस तरीके से कुछ फ्लेम जल रहा है, और इससे हीट एनर्जी जो है इमिट हो रहा है बाहर की तरफ, तो काफ़ी अच्छा। और इससे ये पूरा रूम गर्म है। और ये है रूम जो मैंने आपको शायद पहले भी दिखाया है, तो खाने में आज प्लेन ही है सब कुछ, दाल चावल यही सब खाएंगे क्योंकि क्योंकि क्या ऑप्शन नहीं है कुछ और खाने का। बाकी एक गुब्बारा दिखाता हूँ, जैसे आप माइनस में आओगे ना, पता नहीं क्या रीज़न है, ये बिल्कुल गुब्बारे सा हो गया है जैसे कि अंदर से हवा भर गई हो। भाई शक्ल पे मत जाना क्योंकि यार शक्ल आज पाँचवा दिन हमने नहाया नहीं है। बाल इसलिए ढका हुआ है क्योंकि बालों का कंडीशन बहुत ही बुरा है और आने वाले पाँच दिन तक ऐसे ही रहना है। इवन हमने अंडरगारमेंट्स भी चेंज नहीं किए हैं क्योंकि यार माइनस में टेम्परेचर है। जहाँ पे आपको दिखाया तो था कि रोड पे जो पानी था ना उसके ऊपर भी एक बर्फ़ का लेयर था, और जो नदी दिखाया था नीचे से पानी ऊपर इतना मोटा, I think इतना मोटा होगा, दस इंच से ऊपर ज़्यादा स्नो का लेयर होगा। सो जो वाइट लैंड था पूरा वो लैंड नहीं था बेसिकली, वो था नदी। और सुबह आपको दिखाऊंगा कि ये जो pin valley है भाई कसम से बहुत ही खूबसूरत है। मतलब जन्नत अगर कहीं आप कहते हो ना तो एक जन्नत में इसका भी नाम रख दो, बट दो चार दिन के लिए, लाइफ टाइम के लिए। तो भैया जी टाइम बहुत हो गया है, अब ज़्यादा टाइम हमारे पास है नहीं, तो फिलहाल हम नाश्ता वास्ता करके सोएंगे। यहाँ पे जो यहाँ की जो ओनर है उन्होंने हमारे लिए welcome में ये दिया है, देख रहे हो, इसको बोलते हैं सेब। विटामिन कौन सा होता है पता नहीं, ए बी सी डी जो भी होगा ठीक है, क्योंकि इतनी पढ़ाई अगर करी होती ना तो भाई ये बंजारे वाली लाइफ आज जो जहाँ शाम वहाँ तंबू लगा दो, जहाँ है नहीं वहाँ भाई किराए की ज़िंदगी जी लो। एनीवेज लाइफ है, एंजॉय करेंगे, we love adventure. सो ये सब तो हमारा फेज़ है जिस जो जिससे हो करके निकलना पड़ता है। And thank you so much for watching this video guys. आप देख रहे हैं हमारा सफ़रनामा जो कि spiti वन पॉइंट ज़ीरो, आज फोर्थ डे था हमारा। सो, आज की वीडियो यहीं पे क्लोज़ करते हैं एंड मे बी कल एक नई शुरुआत के साथ नया सुबह होगा और नए नज़ारे होंगे, नया रास्ता होगा, नए लोग होंगे और uh, हम भी होंगे वहाँ पे। तो ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बस प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। भैया मीठा सेब है, खाओ, हम भी खा रहे हैं। वाह जी वाह, मज़ा आ गया। और आज कल की शाम जो थी हमारा था ये pin valley, और स्नोफॉल भी था कल अच्छा खासा। और अभी यहाँ से निकलना है हमें सीधा सीधा kaza के लिए, और kaza से निकलेंगे हिक्किम और लांगजा। मे बी कि हिक्किम और लांगजा में कोई स्टॉपेज नहीं है, तो हम जल्दी से कवर करके वहाँ से वापस लौटेंगे kaza, और kaza में स्टे करेंगे। एंड कुंजुम I think खुला नहीं है, तो कोशिश करेंगे कुंजुम चलने की। और फिलहाल तो यार सुबह का नाश्ता करना है, और इससे पहले बड़े काम की चीज़ बताता हूँ आपको कि हमारा सिर जो है भारी हो गया था कल रात को, फीवर सा हो गया था पूरा हाई एल्टीट्यूड पे, क्योंकि एकदम से स्नोफॉल चालू हो गया था आते ही, और हम भींग भी गए थे थोड़ा सा।
तो मॉर्निंग में हमने गार्लिक सूप पिया। अभी हम होम स्टे में हैं, तो होम स्टे में हमने रिक्वेस्ट करा इनसे, ईजिली मिल जाता है यहाँ पे गार्लिक सूप। तो गार्लिक सूप पिया हूँ जब जा कर के बिल्कुल फ्रेश माइंड हो गया है और आपसे बातें कर रहा हूँ, नहीं तो ऐसा लग रहा था यार क्या ही ब्लॉग करेंगे। तो फिलहाल चलते हैं खाना खाने, रेडी है वो भी, तो खाना खा करके फिर आज का दिन निकलेंगे आगे। और अंदर, अंदर की तरफ अंधेरा है तो मे भी आपके लिए भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए, तो ऐसे हम कुछ काम करेंगे कि आपको भी मज़ा आ जाए, है ना। तो कम ऑन, तो बस सब खाना खाते हैं और फिर चलेंगे आगे, क्योंकि ब्लॉगिंग में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो फटाफट से खाते हैं, फिर आपसे बात करेंगे।